हेलो, आज हम बात करने जा रहे हैं Jamia Millia Islamia admission 2021 के बारे में बात करने जा रहे हैं। इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं एंट्रेंस टेस्ट के मिनिमम मार्क्स के बारे में डिस्कस करने वाले हैं कि आपको मिनिमम कितने मार्क्स लेकर आने पड़ेंगे तब आप जो है एडमिशन्स के लिए एलिजिबल होंगे, और मिनिमम आपको कितने मार्क्स लेकर आने पड़ेंगे कि आप इंटरव्यू के लिए भी एलिजिबल होंगे। तो ये डाउट्स हम इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। अब बच्चों को प्रॉब्लम्स क्या हुई थी इस ईयर कि बच्चों ने स्पॉट रजिस्ट्रेशन किया था। अब स्पॉट रजिस्ट्रेशन सब बच्चों ने किया था लेकिन सबका नाम नहीं आया था। अब कई बच्चों के में स्पॉट रजिस्ट्रेशन का ऑप्शंस नहीं आया था। अब ऑप्शन क्यों नहीं आया था? क्योंकि उन्होंने मिनिमम एलिजिबिलिटी कंडीशंस पूरी नहीं करी थी। तो मिनिमम एलिजिबिलिटी कंडीशंस आप पूरी नहीं करेंगे तो आप शॉर्टलिस्ट नहीं होंगे, ना तो इंटरव्यूज़ के लिए और ना ही आप अदर चीज़ के लिए। आइए बात करते हैं क्या मिनिमम एलिजिबिलिटी कंडीशन है। देखिए यहाँ पर क्या लिखा है, ये दो पॉइंट्स जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं जो कि आप लोगों को अच्छे से पता होने चाहिए। Candidate obtaining less than 30% marks in the descriptive part of the entrance test wherever applicable will not be shortlisted for interview और एडमिशन। अब ये आप लोगों को पता होना चाहिए डिस्क्रिप्टिव पार्ट, जिसको हम कह सकते हैं सब्जेक्टिव पार्ट भी, ठीक है, जिसको हम कह सकते हैं सब्जेक्टिव पार्ट भी। अब सब्जेक्टिव पार्ट्स में आपको मिनिमम 30% मार्क्स, मैं क्या कह रहा हूँ, मिनिमम आपके 30% मार्क्स जो है सब्जेक्टिव में आने चाहिए, तभी आप एलिजिबल होंगे या फिर इंटरव्यूज़ के लिए या फिर एडमिशन्स के लिए। अब देखिए कई एंट्रेंस टेस्ट में जो है सब्जेक्टिव पार्ट भी है और इंटरव्यूज़ भी है। अब कई एंट्रेंस टेस्ट में सिर्फ और सिर्फ एमसीक्यू है और सब्जेक्टिव है। देखिए हर एंट्रेंस टेस्ट का पैटर्न जो है सेम नहीं है। जहां एमसीक्यू है उसके लिए अलग कंडीशन है, सब्जेक्टिव है सब्जेक्टिव्स के लिए अलग कंडीशन है। तो देखिए सब्जेक्टिव मार्क्स जो पेपर है, सॉरी सब्जेक्टिव पेपर जो है उसमें आपके एटलीस्ट कम से कम 30% मार्क्स आने चाहिए, ठीक है। आपके लेस देन 30% मार्क्स आएंगे तो आप एलिजिबल नहीं होंगे, ना तो इंटरव्यूज़ के लिए ना एडमिशन्स के लिए। ये क्राइटेरिया यूनिवर्सिटीज़ चेंज भी कर सकती है, ऐसा कोई ये चीज़ नहीं है कि 30% ही रहेगा, पर यस हाँ 30% पहले ये नहीं होता था, क्योंकि पहले आप देखेंगे कि कट ऑफ भी आप देखेंगे तो पहले कट ऑफ भी जो है बहुत कम चली जाती थी, 15 से नीचे भी कट ऑफ चली जाती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं है। तो ये पहली कंडीशन आपको क्लियर हो गई होगी, आपको एटलीस्ट 30% मार्क्स स्कोर करने हैं सब्जेक्टिव्स वाले पार्ट में। आइए पॉइंट नंबर सेकंड बात करते हैं, फिर बात करते हैं। There will be negative marking of 0.25 marks for each wrong answer. Negative marking ये आपको पता ही है, objective type multiple choice question in all programme of the universities. तो यूनिवर्सिटीज़ के हम कोई से भी प्रोग्राम की बात कर ले, चाहे यूजी कोर्स की बात कर ले, चाहे पीजी कोर्स की बात कर ले, तो 0.25 जो है नेगेटिव मार्किंग होती है, 1/4, ठीक है। Candidate obtaining less than 15% marks in the objective type multiple choice question will not be shortlisted for इंटरव्यू और एडमिशन। अब आपके अगर ऑब्जेक्टिव टाइप पेपर है आपका एमसीक्यू टाइप्स, अगर आपके 15% से कम मार्क्स हैं तब भी आप एलिजिबल नहीं हैं एडमिशन्स के लिए, शॉर्टलिस्ट नहीं किए जाएंगे ना तो इंटरव्यूज़ के लिए और ना ही एडमिशन्स के लिए। अब ये प्रॉब्लम इस ईयर बहुत बच्चों को आई थी कि मेरे में ये स्पॉट एडमिशन्स का ऑप्शंस क्यों नहीं आ रहा। स्पॉट एडमिशन्स क्या होता है उसके लिए वीडियोस अपलोड है चैनल पे, वो आप देख सकते हैं। बाकी आप कहेंगे मैं अलग से वीडियो बना दूंगा। स्पॉट एडमिशन्स बिल्कुल लास्ट में होते हैं जब एडमिशन सारे क्लोज हो जाते हैं, उसके रिगार्डिंग वीडियो मैं अलग से बना दूंगा कि स्पॉट एडमिशन्स क्या होता है अगर आपको कोई प्रॉब्लम आए तो। अब देखिए क्या प्रॉब्लम है, आपको मिनिमम ये ध्यान रखना है। देखिए 15% मार्क्स आपके आगे, इसका ये मतलब नहीं आपका एडमिशन है, ये मिनिमम एलिजिबिलिटी कंडीशन है, आपको ये कंडीशंस पूरी करनी पड़ेगी। और 30% किस में, सब्जेक्टिव पार्ट में, ठीक है। तो ये चीज़ आपको सबसे ज़रूरी इसमें ध्यान रखना है। देखिए आगे क्या लिखा है, the absence of a candidate in any component of the entrance test including written test, group discussion, interview as the case may be, shall forfeit his her claim for admission in the said program. ये भी आपको याद रखना है कि ये नहीं आपने एंट्रेंस टेस्ट दे दिया, आप इंटरव्यू में शॉर्टलिस्ट हो गए और आप इंटरव्यू देने ही नहीं गए, तो आपका एडमिशन तो वैसे ही हो ही गई नहीं, क्योंकि आप एलिजिबल तो हो गए थे लेकिन आप इंटरव्यू देने नहीं गए। तो ऐसा नहीं है ना कि आप इंटरव्यू देने नहीं गए और आपका एडमिशन हो जाएगा। तो ये भी चीज़ आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। तो ये तीन इसमें इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है, ये आपको ध्यान रखना है। मैं एक बार आपको फिर बता दे रहा हूँ इन तीनों पॉइंट्स में क्या क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं। आपके 30% मार्क्स आने चाहिए एंट्रेंस टेस्ट में, डिस्क्रिप्टिव पार्ट वाले में। अगर सब्जेक्टिव पेपर है, मान लीजिए आपका सब्जेक्टिव पेपर है 60 मार्क्स का, ठीक है, तो 60 मार्क्स का जो सब्जेक्टिव पेपर है इसमें आपके 30% मार्क्स होने चाहिए। इसका मतलब आपके 18 मार्क्स मिनिमम आने चाहिए, तभी आप एलिजिबल होंगे। अगर आपके 18 से कम हैं तब आप एलिजिबल नहीं होंगे, ये याद रखना है। और एमसीक्यू वाले में बात कर लेते हैं, जैसे कि मान लीजिए 100 मार्क्स का एमसीक्यू क्वेश्चन पेपर है, तो आपके मिनिमम 15 मार्क्स आने चाहिए, 15 15। अगर आपके 15 मार्क्स हैं तो आप एलिजिबल हैं एडमिशन्स के, एलिजिबल हैं। कट ऑफ अलग आएगी, कट ऑफ की बात नहीं कर रहा हूँ मैं अभी यहाँ, मैं अभी यहाँ बात कर रहा हूँ मिनिमम, मिनिमम ये कंडीशन पूरी करनी पड़ेगी आपको। हाँ, ये कंडीशन रिवाइज होती रहती है टाइम टू टाइम। देखिए पहले ये कंडीशन नहीं होती थी, अगर आप देखें कुछ कोर्सेज की तो कट ऑफ जो है 15 से नीचे भी कट ऑफ जाती थी, 12 भी कट ऑफ जाती थी। अब सोचिए 12, तो अब ऐसा नहीं है। ताकि आप लोगों को कोई प्रॉब्लम ना आए इसलिए मैंने ये वीडियोस बना दी। तो जिन बच्चों को उस टाइम प्रॉब्लम्स आ रही थी, अब ये प्रॉब्लम 2021 में बच्चों को नहीं आएगी और ये डाउट्स भी नहीं आना चाहिए कि ये ऑप्शंस क्यों नहीं आ रहा, या फिर मैं एलिजिबल क्यों नहीं हूँ, या फिर मेरा इंटरव्यू में शॉर्टलिस्ट क्यों नहीं हुआ जबकि मेरा पेपर तो अच्छा गया था, या फिर क्या चीज़ें हैं कि मेरे इतने कम मार्क्स आए थे, क्या इंटरव्यूज़ में कौन से कैंडिडेट सेलेक्ट करते हैं। तो देखिए मिनिमम आप 30% डिस्क्रिप्टिव पार्ट में आपको स्कोर करना पड़ेगा। ये नहीं कि आपका एमसीक्यू पेपर अच्छा जा गया लेकिन डिस्क्रिप्टिव पार्ट आपका अच्छा नहीं गया, तो ये चीज़ ध्यान रखनी है आपको। एमसीक्यू में भी आपको स्कोर करने हैं, 15% मार्क्स आपके एमसीक्यू में आने चाहिए और डिस्क्रिप्टिव पार्ट वाले में आपके 30% मार्क्स आने चाहिए, ठीक है। तो ये दो कंडीशन जो एलिजिबिलिटी कंडीशन है मेनली, ये टाइम टू टाइम ये रिवाइज भी होती रहती है, ऐसा नहीं है कि कंडीशन रिवाइज नहीं होती, टाइम टू टाइम रिवाइज होती रहती है, पर ये बिल्कुल मिनिमम लोवेस्ट मार्क्स हैं। अगर ये आप देखें तो इससे ज़्यादा लोवेस्ट क्या होगा, मिनिमम आपको इतने तो लाने ही पड़ेंगे एडमिशन्स के लिए, ठीक है। तो ये था हमारा जो है मिनिमम एलिजिबिलिटी को लेके, जो कि सबसे बड़ा अपडेट्स था, ठीक है, ये आपको ध्यान रखना है। Thank you.